हम्म।
क्योंकि देखो वेक्टर इंटू वेक्टर वेक्टर दे रहा तो क्रॉस प्रोडक्ट है ना?
ठीक।
इसका मैग्नीट्यूड कितना एम वी इसका मैग्नीट्यूड है आर और साइन थीटा लगाते थे हम क्रॉस प्रोडक्ट में, है ना?
ठीक।
बिल्कुल सही। अब ये जो इक्वेशन है ना, इससे हमारा काम बन जाएगा। ये एक बात याद रखिएगा कि ये कांस्टेंट हो गया सारा वैल्यू क्योंकि हमने कहा ना एल कांस्टेंट है तो ये भी तो कांस्टेंट होगा ना सारा।
ठीक। जी जी ये तो कांस्टेंट है।
अब देखिए हाँ इसको हम इक्वेशन टू कह देते हैं, ठीक है? इक्वेशन वन हमारे पास क्या थी? D A equals half of V D T sine theta
hmm. hmm. जी।
ये हमारे पास इक्वेशन थी। अब देखिए।
और ये हमने ऑलरेडी डिराइव की है।
जी। और आर सॉरी बोल रहा था क्या हो गया। ठीक है?
ठीक।
अब देखिए। यहाँ पे मास है। देखो वी आर साइन थीटा दिख रहा है आपको?
ठीक। हम्म।
वी आर साइन थीटा दिख रहा है?
वी आर जी जी बिल्कुल।
वी आर साइन थीटा तो अगर हम यहाँ पे कहीं से मास का कुछ कर ले तो काम बन जाएगा।
हम्म।
तो हमें काम करते हैं। हम इक्वेशन वन को इस साइड को मतलब राइट हैंड साइड को divide and multiply by mass कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
ठीक है? तो इसको जब आप divide and multiply by mass करोगे हाफ़ ऑफ़ अच्छा और एक काम करते हैं, और एक काम करते हैं, ये डी टी आपको दिख रहा है?
हम्म।
इसको मैं नीचे ला सकता हूँ?
जी बिल्कुल।
ठीक है। D A by D T equals half of V R sine theta ठीक है?
hmm. ठीक।
अब इसको divide and multiply by mass
और इससे कोई फ़र्क ये तो ये वन के बराबर कैंसिल हो जाएँगे।
बिल्कुल हाँ क्योंकि ये तो कैंसिल हो जाएँगे हाँ ये तो वन के बराबर होंगे, ठीक है। ठीक है, किया। अब देखिए V R sine theta M
hmm. hmm.
V R sine theta M
हम्म।
ये सारा किसके बराबर है? एल के, ठीक है।
हम्म।
ये सारा एल के बराबर है है ना?
हम्म।
अब देखिए तो इसको हम लिख सकते हैं कि इसको थोड़ा यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ आके, उसकी वैसे भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसको मैं ऊपर आके लिख देता हूँ कि D A by D T D A by D T equals यहाँ ये देखिए
hmm. हम्म।
L by two M
हम्म।
डिनोमिनेटर में टू और एम बचा।
हम्म।
न्यूमरेटर सारा हमने यहाँ से एल लाया, है ना?
हम्म। हम्म।
तो इसको मैं लिख सकता हूँ एल बाय टू एम अब मुझे एक बात बताइए।
हम्म। ठीक।
देखिए, ये जो एल है, हमने पहले कहा था कि ये कांस्टेंट होगा।
हम्म। ठीक।
कहा था ना? तो इसका मतलब ये टर्म जो है ये कांस्टेंट है।
हम्म।
है कांस्टेंट अच्छा टू एक वेरिएबल है कांस्टेंट है?
तो वेरी
कांस्टेंट है ऑब्वियसली ठीक है?
जी जी ये कांस्टेंट है।
ठीक है। और जो मास है, वो क्या चेंज हो रहा है? नहीं हो रहा है ना? मास तो कांस्टेंट है।
ना ना।
मास तो कांस्टेंट ही होता है। तो आपको दिख रहा होगा राइट हैंड साइड जो भी है वो सारा कांस्टेंट है।
ठीक।
हेंस प्रूव्ड के D A by D T is constant यही हमें प्रूव करना था।
ठीक।
और यह हमने एक सर्कल से नहीं जुगाड़ करके हमने एक इलिप्स से प्रूव कर दिया।
अच्छा तो बेसिकली हमने क्या किया कि हमने जो एंगुलर मोमेंटम है
जी।
उसको ये साबित किया कि जो एरिया ये स्वेप्ट सॉरी जो एरिया स्वेप्ट करता है ये
जी। In equal intervals of time वो कांस्टेंट होता है।
हम्म
तो मतलब इसकी जो एरियल वेलोसिटी है वो कांस्टेंट है।
हम्म कांस्टेंट है। तो ये हमने साबित किया इससे।
जी।
तो अगर इसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम इसका जो है जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो इसके बाद हमारा रह जाता है केपलर का तीसरा लॉ।
जी।
तो वो हम अगले पार्ट में दिखाए कि इसी पार्ट में दिखाए?
अगले पार्ट में दिखाते हैं इंशाल्लाह।
तो चलिए उसके लिए हम अगला पार्ट लाएंगे।